सुरेंद्र जी, ये जो वक्त बीच में निकला, मतलब क्या कर रहे हैं? आपकी पार्टी में तो इतने बड़े बड़े लॉयर्स हैं, वो जाते कोर्ट स्टे ले लेते जल्दी से।
जा रहे हैं।
कब तक? तीसवें दिन?
नहीं नहीं, तीसवें दिन नहीं अंजना जी, चिंता मत कीजिए। आपको राहुल जी की बहुत चिंता है, हम आपकी चिंता से अवगत हैं और आपकी चिंता से सहमत भी हैं।
ये लीजिए, आप पे भी दिक्कत है।
और सबसे बड़ी बात है कि हम जल्दी ही जा रहे हैं, अपनी जवाब तैयार करते हैं।
सवाल तो ये है कि आप लोग को चिंता है या नहीं उनकी?
अरे भाई वही बात कर, जजमेंट गुजराती में है अंजना जी, पढ़ने में और ट्रांसलेट करने में समय लगता है। गुजराती में 170 पन्ने का जजमेंट है, उसको हम ट्रांसलेट कर रहे हैं, या एक, एक आध दिन में आपको वो चीज दिखाई दे जाएगी। तीन चार चीजें बड़ी साफ हैं। ये कन्विक्शन हो क्यों रहा है? ये कन्विक्शन सिर्फ इसलिए हो रहा है, बच्चे सारे के सारे, आप भी बैठी हैं, आप सब लोग बैठे हुए हैं, जेल नीरव मोदी को जाना चाहिए, सजा नीरव मोदी को होनी चाहिए, सजा राहुल गांधी को हो रही है, सजा ललित मोदी को होनी चाहिए, सजा राहुल गांधी को हो रही है, सजा आप यहां पर विजय माल्या को होनी चाहिए, सजा राहुल गांधी को हो रही है। आज की डेट में कहते हैं ना कि अब हुकूमतों में ये गीत दोहराया जाएगा, जुल्म होता जिसने देखा मार डाला जाएगा। आज नरेंद्र मोदी जी और भारतीय क्या नाम अडानी जी के क्रॉनी कैपिटलिस्टों के जो साथी हैं, इनका भेद न खुल जाए, बच्चों को रोजगार न मिल जाए, आप और हम महंगाई की मार से न बच जाएं, हम सब लोग जो हैं अग्निवीरों की समस्या से न खत्म हो जाए, इन सब चीजों को लेकर के जिस तरीके से संसद में राहुल गांधी जी को नहीं बोलने दिया जा रहा है, उसी तरीके अनप्रेसिडेंटेड रूप से मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूं, आप उत्तर प्रदेश को बहुत अच्छे तरीके से जानती हैं। एक सांसद है इनका, आर के सिंह पटेल, बांदा का सांसद है, डकैतों को संरक्षण देने का मुकदमा है उसके ऊपर, जिससे 10 साल की सजा हो सकती है उसको। उसके मुकदमे योगी जी वापस ले लिए, उसके मुकदमे इसलिए योगी जी ने वापस ले लिए ताकि उसको सजा ना हो। आज की डेट में यह है दोहरा मापदंड भारतीय जनता पार्टी का कि डकैतों के मुकदमे वापस ले रही है और राहुल गांधी को, को ऊपर झूठे मुकदमे करा करके सजा करा रही है।
मैं उत्तर दे दूं,
तो ये सारी की सारी जो चीजें हैं ये सारी जनता जानती है, देख रही है, और जो अत्याचार लोकतंत्र के ऊपर हो रहा है उसका जनता भी प्रतिकार करेगी, कांग्रेस संसद से लेकर सड़क तक लड़ेगी।
ठीक है, कुछ प्रश्न है उसके बाद से जवाब।
सर, बीजेपी लोग को 2024 के चुनाव से क्या मतलब डर लग रहा है, जो भारत जोड़ो यात्रा हुई उस मतलब चीज़ से कि बिहार में आप लोग ईडी की छापा करवा देते हैं, विपक्षी पार्टियों को नहीं, विपक्षी
ठीक है, जवाब
मैं उत्तर दे दूं।
विपक्षी पार्टी को आप लोग कर देते हैं।
दीजिए गौरव जी। हाँ चलिए गौरव जी जवाब दीजिए।
देखिए,
दे देना, पुलिस पहुंच जाएगी।
हाँ, मैं उत्तर दे दूं।
सर, मेरा सवाल आपसे है, सुरेंद्र सर से है। आ, भारत में राहुल गांधी कैसा लोकतंत्र चाहते हैं? क्योंकि जॉर्ज सोरोस जब बोल देता है एक बिलियन डॉलर खर्च करेंगे आ, मोदी को हटाने के लिए, लो, लोकतंत्र खत्म करने के लिए, और कैसा लोकतंत्र चाहिए? क्योंकि नेता तो भारत में इटली से आ जाते हैं, वोटर बांग्लादेश से आ जाते हैं, नारे पाकिस्तान के लग जाते हैं, बारह बच्चे वाले सब्सिडी ले रहे हैं, दो बच्चे वाले टैक्स दे रहे हैं, तो कैसा लोकतंत्र चाहिए? और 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 आप आप जो, अरे एक मिनट, आप जो आप जो कह रहे हो कि कन्विक्शन पढ़ने में तीन चार दिन लग जाएँगे तो नरेंद्र मोदी जी से पढ़वा दो, आधे घंटे में काम खत्म हो जाएगा।
जल्दी जल्दी।
अच्छा।
मेरा
और क्या प्रश्न था? तुम नेता हो या स्टूडेंट हो पहले ये बताओ।
आप जो मान लो,
अरे ये एबीवीपी का बच्चा है ये।
क्या?
एबीवीपी का बच्चा है।
अभी इनसे पूछ लो सवाल।
ना ना।
भारत का बच्चा है वो, भारत का सच बोल रहा है।
उन्होंने प्रश्न पूछा है कोई ज़रूरत
मैं जवाब दूँगा बेटा।
नहीं, अब
ये देखो दिक्कत हो गई।
मैं मैं जवाब पूछ नहीं
मैं मैं जवाब दे दूँ तो गलत है। राहुल गांधी घोटाला कर दे तो वो
हाँ नहीं नहीं, वो
नहीं नहीं।
गल,
वही आदत है इनकी।
मैं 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 पूरा जवाब तुम्हारा दूँगा, पूरा सम्मान।
वो वो आ, सही नहीं है। नहीं, और बस आप आप चिंता मत करो, राहुल गांधी जेल नहीं जाएँगे, वरना तो बीजेपी का वोट बैंक बंद हो जाएगा।
और हाँ और आ जाओ।
चलिए।
मेरा सवाल कांग्रेस से है। अगर ऊपरी अदालत ऊपरी अदालत भी कांग्रेस सॉरी राहुल गांधी को अगर दोषित मानती है तो क्या आठ साल इलेक्शन से दूर रहेंगे राहुल गांधी?
छह साल छह साल।
मतलब टोटल दो साल आठ साल रहेंगे।
आठ साल, दो प्लस छह।
तो तो मैम
टू प्लस सिक्स
सर
तो कांग्रेस का 2024 लोकसभा चुनाव में चेहरा कौन होगा?
हाँ। अच्छा ठीक है एक साथ।
सर मेरा सवाल समाजवादी पार्टी से है।
छोटे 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 प्रश्न। नहीं अब नहीं।
सर, जिस तरह राहुल गांधी के मुद्दे पे विपक्षी एक हो गया है, तो वैसे चुनाव में कब एक होगा, क्योंकि समय कम है। अगर समय नहीं रहा, ऐसा ना हो कि रेलगाड़ी छूट जाए। और दूसरा सवाल यह है सर कि विपक्ष जो मुद्दा भुना रहा था कि लोकतंत्र खतरे में है, ये जो अब आज का जो वर्डिक्ट आया इसके ये विपक्ष ले जाएगा यह मुद्दा जनता के सामने, आपको क्या लगता है कि वो विपक्ष साबित?
ठीक है ठीक है। वो कहेंगे कि आपने वहाँ जल्दी से छोटे छोटा छोटा प्रश्न।
सर मेरा सवाल गौरव भाटिया जी से है कि सर क्या आप राहुल गांधी के सवालों और भारत जोड़ो यात्रा से डर गए, क्योंकि चुनाव के पहले आपने ऐसा आरोप लगा दिया राहुल गांधी जी के ऊपर?
हाँ।
मेरा जो सवाल है सर बीजेपी से है ये कि ये एक एक करके पहले मनीष सिसोदिया को जेल पहुँचा दिया, अब राहुल गांधी को लोकसभा से हटा दिया, क्या मौजूदा सरकार तानाशाही कर रही है?
जवाब दीजिए।
मैं उत्तर दे दूं? हाँ, धन्यवाद।
अब रुक जाइए थोड़े इसका जवाब ले।
हाँ देखिए, सबसे पहले तो ये पूछा गया कि ये फैसला आया है चुनाव से पहले क्यों आया है, तो मैं ये तथ्य बता दूँ, चार साल पहले जो है ये बयान दिया गया और एक कंप्लेंट फाइल हुई, और न्यायपालिका कैसे कार्य करेगी, कब अपना फैसला सुनवाएगी, दोनों पक्षों को सुनने के बाद ये जो कार्यपालिका है, ये सरकार है, ये तय नहीं करती है।
हम्म।
दूसरी बात, इन्होंने कहा कि राहुल गांधी पे ये फैसला आया है, बाकी जो विपक्षी दल हैं उनके ऊपर भी ईडी सीबीआई कार्य कर रही है। देखिए, दो बातें इसमें कहूंगा। पहले तो चुनौती देता हूं आज तक पे कि ये जितने भ्रष्टाचारी हैं, ये सारे के सारे एक फैसला आपको पिछले नौ साल में सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का नहीं दिखा सकते हैं जहाँ पे ईडी सीबीआई ने किसी विपक्षी दल पे कार्रवाई करी हो और न्यायालय ने उसको गलत पाया हो, राजनीतिक द्वेष से।
रोक देता हूँ, रोक देता हूँ, रुक जाइए।
एक शांत शांत एक नहीं, गलत बात है, गलत अंजना जी, this is wrong,
एक मिनट, एक एक मिनट, नहीं नहीं नहीं, गलत बात, गलत जानकारी आप देंगे, नहीं नहीं।
नहीं वो कह रहे संजय
मेरा फ्लो टूटता है अपनी,
अंजना जी
राउत को तो बेल मिली ना।
तो आप
अंजना जी
संजय राउत को
मैं मैं क्या बोल रहा हूं अब ये गलत बात है, सुनिए
अंजना जी मुंबई के अंदर मुंबई
ठीक है, पूरा कर।
प्लीज शांत कराइए।
के अंदर संजय राउत साहब को और हमारी पार्टी के अनिल देशमुख
नहीं
मैंने बोल दिया सर, मैंने बोल
को पकड़ा गया
अरे भाई
दिया, मैंने बोल दिया,
पकड़ा गया था। नहीं सुनिए ना, गलत बात क्यों बोल रहे हैं?
अंजना जी ये गलत बात है।
ठीक है, उनको पूरा करने दीजिए,
उन दोनों के मामले में हाई कोर्ट ने जो ऑर्डर में ईडी और सीबीआई के खिलाफ जो कहा है, जो
चलिए
उनको पूरा तो करने दीजिए।
लिखा है, इतना खतरनाक है।
ये गलत बात है अंजना जी, ये चलिए हाँ ठीक है
उन्होंने कहा है कि इनके पास ना तो कोई कागज था, ना कोई
मिस्टर बृजमोहन श्रीवास्तव,
ठीक है।
सबूत था, ना कोई जानकारी थी, और इन अधिकारियों ने दुरुपयोग किया अपने अधिकार का।
हाँ, और अभी
अच्छा
क्या
और आपके एक और
चलिए एक बात सुनिए,
बात कर रहे हैं आप? देश को गलत जानकारी
और आपके एक और नेता भी जेल में है,
नवाब
मत दीजिए।
एक और नेता जेल में, हाँ, लेकिन संजय राउत,
नवाब मलिक एक साल से जेल में है, चक्की पीसिंग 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 आटा फैलिंग, लेकिन बेल नहीं हो रही है। बेकार बीच में मत टोकिए अंजना जी, ये गलत होता है, मालूम है।
संजय राउत को लेकिन बेल मिली है।
मैं मैं अभी उत्तर दे रहा हूं। मैंने
अनिल अनिल देशमुख जी को भी मिली है, अनिल देशमुख जी को भी मिली है।
बोल लेने दीजिए सर, प्लीज सर, प्लीज।
अरे भाई पहले बेल का, एक्विटल का, कन्विक्शन क्या होता है, अपील क्या होती है, समझ लीजिए, उसके बाद आइए चर्चा पे। जरूरी है कि नर्सरी में पढ़ते हो और पीएचडी का जो प्रोफेसर है उससे चर्चा करेंगे, मत करिए चर्चा। अरे मैं आपसे जिम्मेदारी से जो बात कह रहा हूं वो सुनिए। मैंने बताया राहुल गांधी, सोनिया गांधी, रॉबर्ट वाड्रा, सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी परिवार, तीनों भ्रष्टाचार के आरोप पे बेल पे बाहर है, सुप्रीम कोर्ट तक गए लेकिन रद्द नहीं हुआ मामला, ये सच्चाई है। उसके बाद समाजवादी पार्टी पे आते हैं। समाजवादी पार्टी आजम खान, आपको याद है इनकी सरकार थी और पुलिस से कहते थे कि भैंसों को ढूंढो, आजम खान की दूध निकाल के लेके आओ, और अभी किसानों की जमीन हड़प ली थी, अंदर है, निरस्त नहीं हुआ। इनके ऊपर आते हैं नवाब मलिक, एक साल से बेल नहीं हुई है उनकी। ये सोनिया सेना के साथी थे, सोनिया सेना में संजय राउत, उनका मुकदमा खत्म नहीं हुआ है। पार्था चैटर्जी गुलाबी, अभी बीच में नहीं बोलिए, देखिए बृजमोहन जी सम्मान बना रहे, सम्मान बना रहे।
केस, केस।
हाँ, अंजना जी, ये चुनावी रैली हो रही है,
गुलाबी गड्डियों के ऊपर, गुलाबी गड्डियों के ऊपर पार्था चैटर्जी
जवाब देने दीजिए सर उनको, ठीक है,
उम्मीद करूंगा ऐसे ही आप हमें भी देने देंगे जवाब।
लेटे हुए थे। मनीष सिसोदिया मसाज करवा रहे हैं, स्पा मसाज सेंटर आओ, डेढ़ सौ रुपए में चंपी दूंगा। हुई क्या उनका मामला निरस्त हुआ? बेल नहीं हुई है।
ठीक है।
सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया सब अंदर है। मैं केवल एक बात कहूंगा, सौ भ्रष्टाचारी गीदड़ मिल जाए, एक शेर है देश में, दहाड़ेगा सब भाग जाएंगे, ये सच्चाई है।